तो आज इस lecture में हम बात करने वाले हैं timestamps के बारे में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट lecture मान लो, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप लाइव प्रोजेक्ट्स पर वर्किंग करते हो तो timestamps का आपको मैं इंपॉर्टेंस बताने जा रहा हूँ, ठीक है। पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि टाइम स्टैम्प होता क्या है। बेसिकली ये टाइम स्टैम्प बेसिकली टाइम और डेट को मिला करके एक फॉर्मेट बना करके आपका कहलाता है एक टाइम स्टैम्प, जिसमें आपकी डेट होती है एंड टाइम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका टाइम स्टैम्प का मतलब ये हो चुका है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ why we need to store the time stamp. अभी क्या होता है, मैंने जितने भी अपने चैनल्स पर जो lecture बनाए उनमें मैंने टाइम स्टैम्प स्टोर नहीं कराया, ठीक है। वो एज अ बिगिनर मैंने आपको ऐड किया। पर जब आप लाइव प्रोजेक्ट पर वर्किंग करोगे, अगर आप आ, जो प्रोजेक्ट्स पर वर्किंग करोगे लाइव पर, तो आपको टाइम स्टैम्प की काफ़ी नीड पड़ने वाली कि आपका डेटा कब अपडेट हुआ, कब क्रिएट हुआ, तो ये चीज़ें स्टोर करने की नीड पड़ेगी आपको जब आप लाइव प्रोजेक्ट्स पर वर्किंग करोगे। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आपको नीड तो पड़ने वाली है जब आप लाइव प्रोजेक्ट्स पर वर्किंग करोगे, और ये काफ़ी यूजफुल भी होते हैं कि आपका डेटा कब स्टोर हुआ था अगर आपको जानना हो, या आपका डेटा क्रिएट तो हो चुका था पर जब अपडेट हुआ तो अपडेट कौन सी डेट को हुआ या उसका टाइम क्या था, वो आप गेट कर सकते हो इस टाइम स्टैम्प्स की मदद से, ठीक है। तो आज इस lecture में मैं आपको एक एग्जांपल के साथ बताने जा रहा हूँ कि timestamps को आप कैसे node js में एक्टिव कर सकते हो और अपने डेटाबेस के अंदर ऑटोमेटिकली इसे स्टोर करा सकते हो। जैसे ही आपका डेटा क्रिएट होगा या अपडेट होगा तो उसका टाइम स्टैम्प जो ऑटोमेटिकली क्रिएट भी होगा, अपडेट भी होगा। चलिए मैं एक एग्जांपल के साथ आपके साथ डिस्कस करता हूँ इसको, ठीक है। पहले तो मैं कर लेता हूँ स्क्रीन को जूम आउट एंड then मैंने यहाँ पर एक ऑलरेडी एग्जाम्पल क्रिएट करके रखा है, मैंने सब कुछ इंस्टॉल कर रखा है, मैंने mongoose रिक्वायर किया हुआ है। मैं आपको कोड थोड़ा समझा रहा हूँ जिससे कि आपको रीडेबल फॉर्म में पता चल जाए कि मैंने किया क्या हुआ है, ठीक है। ये मैंने डेटाबेस से कनेक्टिविटी की हुई है, जो कि मेरा टेस्ट नाम का डेटाबेस है, जो कि यहाँ पर ऑलरेडी ओपन है, जिसके अंदर अभी कुछ भी नहीं है, ना कोई कलेक्शन ना कुछ है एग्जिस्ट करता है, ठीक है। ये मैंने एक्सप्रेस को रिक्वायर किया हुआ है। एक मैंने यहाँ पर एक ऐप वेरिएबल बना रखा है जिसमें मेरी ऐप का लिसन वगैरह होता है, पर मैंने लिसन तो कराया हुआ नहीं है, हालांकि यूजफुल नहीं है अभी ये वेरिएबल, ठीक है। पर यहाँ पर देखोगे आप कि मैंने यूजर मॉडल का पाथ यहाँ पर रिक्वायर कर रखा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो इस पाथ पर जो है मेरा एक मॉडल रखा हुआ है, ठीक है। तो मैं मॉडल के बारे में आपको पहले डिस्कस करूंगा, क्योंकि फिर हम आगे वर्किंग करेंगे, मतलब लाइन बाय लाइन में चलेंगे हम, क्या चल क्या रहा है मामला इसमें, ठीक है। सबसे पहले मैंने mongoose को यहाँ पर रिक्वायर किया हुआ है, जैसा कि आप मॉडल क्रिएट करते हो एंड then आपने स्कीमा क्रिएट किया। मेरे यूजर मॉडल के अंदर बेसिकली नेम, ईमेल और मोबाइल स्टोर हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर देख पा रहे हो नेम, ईमेल एंड मोबाइल है जो कि रिक्वायर्ड ट्रू है एंड इनका जो टाइप है वो स्ट्रिंग है। और यहाँ से मैंने क्या किया हुआ है, अपने मॉडल को जो है यहाँ से एक्सपोर्ट कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ से एक्सपोर्ट करने के बाद मैं इसे कहीं पर भी यूज कर सकता हूँ इसका पाथ बता करके, ठीक है। तो ऐसा ही मैंने किया हुआ है सेम अपने इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर, ठीक है। हालांकि इस तरीके से हम वर्किंग नहीं करते हैं, सबके लिए अलग अलग सेपरेट वर्किंग करते हैं। हालांकि ये मैंने समझाने के लिए आपको यहाँ पर रिक्वायर किया हुआ है अपना मॉडल, ठीक है, जो कि मेरा यूजर मॉडल है, रिक्वायर कर लिया। I think आपको यहाँ तक अंडरस्टैंड हुआ होगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है, एक क्रिएट यूजर नाम का एक मेथड क्रिएट किया हुआ है, ठीक है, जो कि बेसिकली असिंक मेथड है, ना कोई रिक्वेस्ट एंड रेस्पॉन्स ले रहे हैं। हमने सिंपल यहाँ पर इसमें ब्रैकेट्स के अंदर यहाँ पर हमने अपनी वर्किंग की हुई है, ठीक है। जो हमारा यूजर मॉडल है उसका मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, जिसके अंदर मैंने एज अ ऑब्जेक्ट मतलब as a key and value के पेयर्स में उसका डेटा डाल दिया और यहाँ पर मैंने कर दिया एंड में यूजर डॉट सेव। अब यहाँ से ये मेरे को यूजर डेटा ला करके कंसोल करा देगा, ठीक है। एक बार मैं इस कोड को जो है रन करा के दिखा देता हूँ कि नोड, हालांकि मैं नोड मॉन भी कर सकता हूँ पर मैं नोड कर रहा हूँ, ठीक है, node index dot J S, ठीक है। मैंने यहाँ पर किया node index dot J S. अभी यहाँ पर देखोगे आपको जो है मेरा जो डेटा आ चुका है जो कि इंसर्ट हुआ है अभी, ठीक है। अगर मैं डेटाबेस में यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ तो मेरे को जो है डेटा मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो नेम ईमेल मोबाइल आ चुका है, ठीक है। पर यहाँ पर अभी आपके टाइम स्टैम्प्स जो है यहाँ स्टोर नहीं हुए हैं, ये स्टोर्ड कैसे होंगे ये काफी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको इंडेक्स डॉट जी एस में जो भी मैंने काम किया हुआ है यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ये मैं बताना भूल गया कि मैंने यहाँ पर क्रिएट यूजर मेथड को कॉल किया हुआ है, तभी तो ये क्रिएट यूजर मेथड चलेगा और ये मेरा लाइन ऑफ कोड्स जो है चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर टाइम स्टैम्प को आप कैसे ऑटोमेटिकली यहाँ पर स्टोर करा सकते हो अपने डेटाबेस में, ना कि हम खुद डालें, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना है कि यहाँ पर आ जाइए आप अपने यूजर मॉडल के अंदर, मैं इसको थोड़ा नीचे कर लेता हूँ। यूजर मॉडल के अंदर आने के बाद यहीं से आपको वो सेटिंग कर देनी है जिसमें क्या होगा, ऑटोमेटिकली टाइम स्टैम्प स्टोर हो जाएगा। आपको क्या करना है, ये जो आपके कर्ली ब्रैकेट्स स्टार्ट होते हैं ब्रैकेट्स के बाद जिसमें आप अपने प्रॉपर्टीज जो असाइन कर रहे हो, नेम, ईमेल, मोबाइल, ठीक है। तो लाइक यहाँ पर आप क्या करोगे, ये जो आपका आउट ऑफ वाला ब्रैकेट जो है तो यहाँ पर आप कॉमन लगाइए, यहाँ पर आपको अब टाइम स्टैम्प्स ट्रू कर देना है, ठीक है। अभी बाय डिफॉल्ट इसका जो है फॉल्स होता है, तो हमें यहाँ पर करना है टाइम स्टैम्प्स, ठीक है, यहाँ पर हम कर देंगे इसको ट्रू, ठीक है। अब टाइम स्टैम्प ट्रू करने से क्या होगा, ये जो मॉडल में जब डेटा डलेगा या कुछ भी अपडेट होगा तो क्या करेगा, टाइम स्टैम्प हर बार अपडेट होगा, हर बार क्रिएट भी होगा, ठीक है। लाइक अगर मैं यहाँ पर कुछ अनदर डेटा डालता हूँ, लाइक कुछ अनदर यूजर की मेल है और यूजर की मतलब नेम भी है, ठीक है। तो अब मैंने ये सेव किया और क्रिएट यूजर मैंने मेथड नीचे कॉल ही किया हुआ है तो ये चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं node index dot J S करता हूँ, ठीक है। मैंने हिट किया तो यहाँ पर देखोगे तो ये देख सकते हो यहाँ पर आपको कंसोल पर भी आ चुका है कि आपके क्रिएटेड एट अपडेटेड एट यहाँ पर हो चुके हैं, ठीक है, ये दिखाई दे रहा है। अगर मैं डेटाबेस में भी जाता हूँ तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा कि ये जो यूजर था इसका क्रिएटेड एट अपडेटेड एट आ चुका है, हालांकि पिछले वाले यूजर का नहीं था, ठीक है। अब जब भी कोई इसी जब भी कोई इस रिकॉर्ड को अपडेट करने की कोशिश करेगा इस डेटा को, जो आपके ये वाला डेटा है ना, ये ऑब्जेक्ट आईडी के बेस पर, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, अपडेट अपडेटेड एट चेंज होगा, ना कि क्रिएटेड एट। क्रिएटेड एट वो होता है जब ये आपका डेटा क्रिएट हुआ अपडेटेड एट मतलब कि जब आपका डेटा अपडेट हुआ, ठीक है। क्रिएटेड एट वाले टाइम पर तो ये दोनों का सेम डेटा जा, डेट जाती है, आ, पर यहाँ पर जब अपडेटेड एट चलेगा, ठीक है, मतलब कब चलेगा, जब आप इस पर्टिकुलर आईडी के बेस पर इस डेटा को अपडेट करोगे, चाहे आप कुछ भी अपडेट करो, तो ये अपडेटेड एट का जो टाइम स्टैम्प है वो अपने आप ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा जो करंट टाइम होगा उस टाइम पर, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि कैसे आप टाइम स्टैम्प का यहाँ पर स्टोर कर सकते हो। यहाँ पर बस आपको करना क्या है, यहाँ पर टाइम स्टैम्प ट्रू कर देना, बाय डिफॉल्ट ये फॉल्स होता है, फिर आप इजीली स्टोर कराइए अपने मॉडल के द्वारा डेटा, ठीक है। और ये काफ़ी यूजफुल होता है अगर आप लाइव प्रोजेक्ट्स पर वर्किंग करोगे तो ये हर बार आपको स्टोर करना ही होगा, क्रिएटेड एट अपडेटेड एट। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, सो थैंक यू, मिलते हैं।